दोस्तों, आज के इस लेक्चर में हम लोग Python ऑब्जेक्ट्स और डेटा स्ट्रक्चर्स की बात करेंगे। तो Python ऑब्जेक्ट्स और डेटा स्ट्रक्चर क्या चीज़ है, इसको समझने के लिए के लिए आप यूँ समझिए जैसे घर की मिसाल होती है। घर का जो बेसिक बिल्डिंग ब्लॉक है ना, वो एक ईंट है। बहुत सारी ईंटें मिलके जो है ना वो घर बनाती हैं, ऐसा ही है ना। इसी तरह different data types, different objects मिलके एक Python code बनाते हैं, एक Python प्रोग्राम बनाते हैं। तो इन डेटा टाइप्स में डिफरेंट डेटा टाइप्स हैं। तो इन टाइप्स को समझने के लिए सबसे पहले हम नंबर्स की बात करते हैं। लेकिन इससे पहले कि मैं नंबर्स की बात करूं, अब आप यहाँ पे देख रहे होंगे कि Python यहाँ पे मेरे ऊपर पागल हो रहा है। वो कह रहा है अनरिजॉल्व रेफरेंस। इसका वो कहता है ये डिफाइन ही नहीं है कि ये क्या चीज़ तुमने मेरे मत्थे मार दी, उधर लाल सुर्ख बत्ती जलाई हुई और पागल हुआ हुआ, कहता है ये क्या लिखा हुआ है तुमने। असल में प्रॉब्लम ये है दोस्तों कि Python जो है ना इसको कोड समझ रहा है, इसको समझ रहा है कि ये कोई प्रोग्राम है मैं जो कि मैंने यहाँ पर लिखा हुआ है, तो इसलिए वो मुझे एरर दे रहा है। वो कह रहा है कि मुझे प्रोग्राम समझ नहीं आ रहा, हालांकि वो ठीक है और मैं गलत हूँ। उसकी वजह यह है कि ये प्रो, ये जो लाइन है ये मैंने आपके लिए लिखी है, एक थर्ड पार्टी के समझने के लिए लिखी है। इसका मतलब ये है कि ये कमेंट है उसके लिए जो इस कोड को समझेगा पड़ेगा। तो एक कमेंट डिक्लेयर करने के लिए हम हैश टैग को यूज़ करते हैं। ऐसे जब मैं हैश टैग लिखता हूँ तो आप देखें कि आप Python खुश हो गया, कहता है अच्छा यार पहले बताना था, मैं समझा कि तूने ये कोड लिखा हुआ है, तुमने दिमाग की मेरे की लस्सी बनाई हुई थी। एनी how, तो अब Python को समझ आ गया ये हैश टैग है। इसको आपने आसान तरीके में यूँ समझना है कि जो हैशटैग के बगैर होता है ना वो गर्लफ्रेंड है Python की, और जो गर्लफ्रेंड होती है बंदा उसकी बात को समझता है, उसको इंटरप्रेट करता है, ठीक है, और उस पर तवज्जो देता है। लेकिन जो हैशटैग है ना वो यूँ समझ लीजिए वो एक्स गर्लफ्रेंड है, वो ब्रोक ब्रोक हुआ हुआ रिलेशनशिप है। इसका मतलब ये है कि उससे आंखें चुराता है Python, और यहाँ पे जैसे आप देख रहे हैं कि Python आंखें चुरा रहा है। अब जो हम चीज़ सीखने लगे हैं, सबसे पहले डिफरेंट डेटा टाइप्स है। मैं पहले आपको ओवरव्यू नहीं दूंगा, उसकी वजह यह है कि मैं पहले आपको बम्बार्ड नहीं करना चाहता मुख्तलिफ चीज़ों से। सबसे पहले हम नंबर्स की बात करते हैं। स्कूल में जाते थे, कहते थे एक दूनी दूनी, दो दूनी चार, नंबर्स की बात करते थे। सबसे पहले हम कहते हैं जी नंबर्स। अब नंबर्स में दो टाइप्स होती हैं दोस्तों, एक होता है इंटीजर, एक होता है फ्लोट। यानी कि नंबर की दो किस्में होती हैं, एक होता है होल नंबर, पूरा नंबर, सादा नंबर, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह, ये होल नंबर है सारे। उसके बाद है फ्लोटिंग वैल्यू। फ्लोटिंग जो है वो डेसिमल वैल्यू होती है, एक इशारिया दस, दस इशारिया बीस, चालीस इशारिया छिहत्तर, जैसे आपको यहाँ पे नजर आ रही है। तो होल नंबर और डेसिमल वैल्यू। तो आइए हम Python को पहले एज ए कैलकुलेटर यूज़ करते हैं और इनके ऊपर हमारे जो बेसिक अरिथमेटिक है जो हम स्कूल में करते थे, जम्मा, तकसीम, मनफी और जो भी थे वो जो फंक्शन थे मैथमेटिक्स के अरिथमेटिक, वो हम करते हैं। तो एक काम तो ये कर सकते हैं, हम डायरेक्टली यहाँ पे लिख सकते हैं कि दो जम्मा तीन, ठीक है, लेकिन हमें इसको रन करना पड़ेगा। लेकिन मैं ये चाहता हूँ कि पहले समझने के लिए हम लाइन बाय लाइन चलें और फिर हम इसके ऊपर मूव होंगे। लाइन बाय लाइन जाने के लिए हम Python कंसोल में जाते हैं। यहाँ पे देखिए राइट साइड पे, हो सकता है आपके ये Python कंसोल यहाँ पे हो नीचे, इसको यहाँ पे राइट साइड पे लाने के लिए राइट क्लिक करेंगे, मूव टू करेंगे, टॉप राइट कॉर्नर, ये देखिए राइट टॉप, ये क्लिक करेंगे तो Python कंसोल यहाँ पे आ जाएगा। मैं Python कंसोल को ओपन कर लेता हूँ। ये बात वेरिएबल को स्मॉल कर देते हैं तो अब हमारे पास ये विंडो आ गई है। सबसे पहले एडिशन, दो जमा दो चार। अब आप मेरे ऊपर हंस रहे होंगे, कह रहे होंगे यार ये क्या बता रहा है हमें, तीन जमा पाँच आठ, तीन मनफी दो एक। अब डिवीजन की बात करते हैं। मैं कहता हूँ four divided by two two, perfect. अब हम मल्टीप्लिकेशन की बात करते हैं, two multiplied by two four, right. अच्छा, ये चार चीज़ें तो हमें बेसिक पता चल गई। अब थोड़ा सा हम एक स्टेप ऊपर जाते हैं। अब हम बात करते हैं पावर किस तरह लेते हैं। टू, जब दो दफ़ा आप स्टार डालते हैं और कोई वैल्यू देते हैं तो वो उस बेस की पावर बन जाती है, यानी कि अब वो टू की पावर थ्री है, टू की पावर थ्री एट होता है, तो अब एट आ गया। टू की पावर टू फोर है, फाइव की पावर टू ट्वेंटी फाइव है। गुड, हमने पावर सीख लिया। अब हमने रिमाइंडर निकालना सीखना है। मिसाल के तौर पे फोर डिवाइडेड बाई टू जो है वो क्या है हमारे पास, टू है, राइट। अब मैं चाहता हूँ कि ये रिमाइंडर कितना बचता है एग्जैक्टली। जब चार के ऊपर दो पूरा पूरा तकसीम होता है तो रिमाइंडर जीरो बचता है। रिमाइंडर हासिल करने के लिए two percentage sign by four and remainder is zero, perfect. अब यहाँ पे आप सोच रहे होंगे कि इसकी एप्लीकेशन क्या है। इसकी एप्लीकेशन बहुत ज़्यादा, मिसाल के तौर पे ये एक रैंडम नंबर है, ठीक है। अब क्या मुझे ये बता सकते हैं कि डिवाइडेड बाई थ्री है कि नहीं है? अगर रिमाइंडर आ जाता है ज़ीरो तो ये तीन पे पूरा पूरा तकसीम हो जाता है, अगर नहीं तो फिर नहीं। ओ परफेक्ट, तो ये डिवाइडेड बाई थ्री है, ठीक है। इसी तरह हम ऑड और इवन भी जान सकते हैं, क्या ये ऑड है या इवन है, तो इसका रिमाइंडर हम टू से देखेंगे, ठीक है। ये देखिए टू, ओके, ये ऑड नंबर है, ठीक है। तो इसकी ये एप्लीकेशन है। तो इस लेक्चर को मैं यहाँ पे क्लोज करूंगा एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट के साथ, और वो है दोस्तों PEMDAS, P E M D A S. इसको आपने याद रखना है, ठीक है। पी से आता है, इससे पहले मैं आपको ये बताऊं इससे क्या आता है, मैंने पहले आपको मसला बता देता हूँ मसला क्या है। मिसाल के तौर पे यहाँ पे मैं एक इक्वेशन लिख रहा हूँ, मनफी सिक्स डिवाइडेड बाई एट। आपके ख्याल से इसका क्या जवाब होगा? जो आप जवाब सोच रहे हैं वो ठीक नहीं है। उसकी वजह यह है कि ऑर्डर ऑफ ऑपरेशन जो है वो इस सीक्वेंस में नहीं है जिसमें आपको नज़र आ रहा है, ठीक है। कि पहले पहले जो है यहाँ पे मल्टीप्लिकेशन होगी, फिर डिवीजन होगी, फिर सब्ट्रैक्शन होगी। उसकी वजह यह है कि ये ऑर्डर फॉलो होगा। पहले पहले पेरेंथीसिस अगर आती है, P A R A N thesis, फिर एक्सपोनेंट आ जाएगा, फिर मल्टीप्लिकेशन आ जाएगा, ठीक है। मैं इसको नीचे ले आता हूँ, फिर डिवीजन आ जाएगा, मेरे स्पेलिंग में से कीड़े नहीं निकालने, डिवीजन आ जाएगा, एडिशन आ जाएगा, A double D A D I addition आ जाएगा, समझ आ जानी चाहिए बात, फिर सब्ट्रैक्शन आ जाएगा, ठीक है। तो ये बेसिकली ऑर्डर है पिमदास। हर इक्वेशन जो है वो ये ऑर्डर फॉलो करती है। जैसा कि पेरेंथीसिस जो है वो सबसे ऊपर है, इसका मतलब ये है कि अगर आप कोई और सीक्वेंस फॉलो कराना चाहते हैं तो आपको वो चीज़ पेरेंथीसिस में रखनी पड़ेगी, ठीक है। तो अब होगा ये कि पहले थ्री माइनस सिक्स होगा, फिर उसके बाद मल्टीप्लिकेशन होगी उसकी दो के साथ, फिर डिवीजन होगी, ठीक है। अब रिजल्ट डिफरेंट आएगा, समझ रहे मेरी बात को। तो आपने ये ऑर्डर ऑफ जो है अरिथमेटिक ऑपरेशन आपने याद रखना है। बहुत सारे नए स्टूडेंट यहाँ पे गलती करते हैं, ठीक है। एक चीज़, दूसरी चीज़ आपने ये जहन में रखनी है कि Python जो है वो राइट से लेफ्ट की तरफ प्रोसेसिंग करता है, ठीक है। वो राइट से लेफ्ट की तरफ आता है, पहले जो राइट में होता है वो करता है, फिर आता जाता है, प्रोसेस करके जो वैल्यू आती है वो फिर आगे किसी चीज़ को असाइन करता है। याद रखना है राइट टू लेफ्ट और पिमदास, दो concept. See you in the next lecture.